Hello friends, welcome to my channel Benazir's kitchen में बहुत स्वागत है। चलिए आज हम एक मज़ेदार रेसिपी लाए हैं, आपको दिखाते हैं कम टाइम पे इसे कैसे इजी प्रोसेस में बनाते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Dhaba style lal chana masala आज हम बनाए हैं। चलिए देखते हैं कैसे हम इसे बनाते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे 250 ग्राम चना लिया है, जो कि बड़ा साइज़ का। आप इसे ओवरनाइट भिगो के भी रख सकते हैं। हमने भिगो के रखा था देखिए, इसलिए। और फिर हमने यहाँ पे ये जो ऑनियन है, हमने दो मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया है, जो कि रफली काट कर लिया है। मीडियम साइज़ का एक टमाटर लिया है, वो भी हमने बड़ा बड़ा साइज़ में काट कर लिया है। ये हमने अदरक लिया है, ये सात आठ हमने हरी मिर्च लिया है। और ये हमने देखिए सबसे आखिर में ये हम लहसुन लिया है। इस सब का हम पेस्ट बनाएँगे। देखिए एक एक करके हमने सारा का सारा जो इंग्रेडिएंट्स है वो हम डालेंगे पेस्ट बनाने के लिए। जो पेस्ट है वो हम पानी नहीं डालेंगे, पेस्ट हम ठीक पेस्ट बनाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट एक रेसिपी है, lal chana recipe. या आप रोटी के साथ, पराठा के साथ, नान के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, देखिएगा ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। हमने सारा का सारा जो है डाल दिया है मिक्सचर ग्राइंड में। आप देखिए एक पैन लिया है, पैन को हम थोड़ा गर्म कर लेंगे और फिर इसमें हम ऑयल डालेंगे। और गैस का जो फ्लेम है हम मीडियम रखा है। ऑयल हम दो बड़े चम्मच यहाँ पे लिया है। ऑयल को पहले हम थोड़ा गर्म कर लेंगे अच्छे से और पूरा का पूरा पैन में हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। पूरा का पूरा जो खाना है हम मीडियम फ्लेम पे ही पकाएँगे। आप जो चना है वो बॉईल करके भी पका सकते हैं, हमने बॉईल नहीं किया है, ऐसे ही पकाएँगे। देखिए सबसे पहले कुछ खड़ा मसाला हम डालेंगे। हम यहाँ पे छोटा जो इलायची है वो दो छोटा इलायची हम डालेंगे और लौंग डालेंगे। इसके बाद उसमें हमने चार यहाँ पे लौंग लिया है, वो भी हम डाल दिया है। फिर छोटा एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, वो भी हम डाल दिया है। और फिर तेज़पत्ता, एक तेज़पत्ता हमने लिया है जो कि छोटे टुकड़ों में हमने तेज़पत्ता को छोटे टुकड़ों में हमने तोड़ लिया है। देखिए, फिर उसको हम ऑयल में दिया है और उसके बाद हम यहाँ पे साबुत जीरा डाला है, जो कि पूरा का पूरा खड़ा मसाला और जीरा जो है हमने आधा मिनट के लिए इसे भूनना है ताकि इसका जो खुशबू है वो बाहर आ जाए। देखिए, फिर उसके बाद जो पेस्ट हमने बनाया है, थिक पेस्ट, वो हम डालेंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए। देखिए, पेस्ट बनाने के टाइम हमने यहाँ पे कोई पानी नहीं ऐड किया है, पेस्ट हमें ठीक बनाना है। देखिए, सारा का सारा जो पेस्ट हमने बनाया है वो हम डाल दिया है और फिर इसे हम अच्छे से भूनेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है प्याज टमाटर का वो चला जाए और अच्छे से एक खुशबू बाहर आए। देखिए, हमें इस तरह से पाँच से सात मिनट के लिए इसे भूनना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। ये हमारा जो आज रेसिपी है, ये lal chana की रेसिपी है। हम ढाबा में कैसे बनाते हैं उसी स्टाइल में हम आपको दिखाएंगे। घर पे इसे कैसे सिंपल तरीके में हम इसे बनाया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट है। देखिए, इस तरह से हमें भूनना है और गैस का फ्लेम हम मीडियम तक ही रखेंगे। और फिर इसके बाद हम देखिए मसाला ऐड करेंगे। फिर हमने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और लाल मिर्च पाउडर हमने ऐड किया है एक चम्मच। नमक हमें ऐड करना है स्वाद अनुसार। Jeera powder हम आधा चम्मच डाले हैं और धनिया पाउडर भी हम आधा चम्मच डाले हैं। देखिए, फिर उसके बाद हमें पूरा का पूरा जो मसाला हमने डाला है उसे भूनना है। अभी गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे, नहीं तो मसाला जो है वो जल जाएगा, अच्छे से नहीं पकेगा। इसलिए गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है और अच्छे से इसे भूनेंगे। देखिए, इस तरह से हमें भूनना है ताकि मसाला का जो स्मेल वो बाहर ना आए। जितना आप अच्छे से इसे पकाएंगे आपका डिश उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। फिर देखिए, हमने यहाँ पे आधा चम्मच Kashmiri Lal mirch powder ऐड किया है, जो कि काला होने के लिए। ये तीखा नहीं होता, इससे कलर जो है वो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया आता है और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए, अच्छे से हमें मसाला को भूनना है।
अभी हमने यहाँ पे कोई पानी नहीं डाला है। इसी तरह से हमें भूनना है। फिर उसके ऊपर हमने कसूरी मेथी जो है वो डाला है एक चम्मच। फिर वो भी हमें मिक्स करके अच्छे से पकाना है। देखिए मसाला जो है उसका कलर धीरे धीरे से चेंज हो रहा है और अच्छा एक बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। देखिए अभी इसके ऊपर हमने जो चना भिगो के रखा था ओवरनाइट वो हम डाल दिया है और उसे अच्छे से हम मसालों के साथ भून लेंगे। अभी आप इसे बॉयल करके भी पका सकते हैं, हमने बॉयल नहीं किया है, ओवरनाइट इसे भिगो के रखा था। देखिए ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, अच्छे से ये पक जाएगा। अच्छे से हमें मसालों के साथ इसे मिक्स करना है और फिर हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद इसे फिर से अच्छे से हमें भूनना है। अभी गैस का जो फ्लेम है हमने फिर से मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पे ही हमें पकाना है धीरे धीरे। देखिए कलर जो है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है। इस तरह से आप पकाइए। डिश जो है ये बहुत ही स्वादिष्ट है। देखिए फिर हम अच्छे से चना को बॉयल होने के लिए यहाँ पे एक ग्लास पानी डालेंगे और पानी जो है उसे मिक्स कर देंगे। धीरे धीरे से मिक्स करना है हमें। और फिर देखिए मिक्स करने के बाद इसका ऊपर जो ढक्कन है वो हम लगाएंगे 10 मिनट के लिए। 10 से 12 मिनट के लिए ढक्कन हमने लगा दिया है। देखिए 12 मिनट के बाद हम दिखाएंगे चना जो है वो कैसा बन रहा है। अच्छे से हमें फिर से मिक्स कर दिया है। देखिए इस तरह से हम मिक्स करेंगे। चना जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। फिर हम पैन को साइड में लेंगे और तड़का लगाएंगे। इसीलिए हमने एक तड़का पैन रख दिया है। देखिए आप तड़का जो है आप ऑयल से भी दे सकते हैं और घी से भी दे सकते हैं, बटर से भी दे सकते हैं। आप जैसा खाना पसंद करेंगे वैसा ही आप तड़का लगा सकते हैं। देखिए हमने तड़का जो पैन है वो अच्छे से पहले गरम कर लेंगे। गरम होने के बाद देखिए हमने यहाँ पे घी लिया है अमूल का। फिर हम घी से तड़का लगाएंगे। हमने डेढ़ चम्मच के आसपास घी लिया है, डेढ़ से दो चम्मच हमने घी लिया है। घी को सबसे पहले हम अच्छे से गरम कर लेंगे।
देखिए घी जो है वो अच्छे से गर्म हो गया है। देखिए घी जो है वो अच्छे से गर्म हो गया है। घी से इसलिए हम तड़का लगाएँगे ताकि उसका टेस्ट और खुशबू बहुत बढ़िया आए। देखिए घी हमने डेढ़ से दो चम्मच लिया है और वो अच्छे से गर्म कर लिया है। फिर हम हींग डाला है एक चौथाई छोटी चम्मच। फिर हींग के बाद हम छोटे छोटे लंबाई में टुकड़े करके अदरक लिया है एक इंच, वो भी हम डालेंगे। और लहसुन भी लिया है लंबाई में टुकड़े करके, देखिए वो भी हम डाल देंगे। आप अगर तड़के में हींग डालेंगे तो उसका एक अलग ही टेक्सचर आएगा जो कि बहुत बढ़िया आता है, इसीलिए हमने हींग का तड़का लगाया है। देखिए अच्छे से इसे हम थोड़ा भूनेंगे। हमें एक मिनट तक इसे अच्छे से भूनना है ताकि जो लहसुन है और अदरक है वो थोड़ा ब्राउन कलर का हो जाए। देखिए हमें मीडियम फ्लेम पे इसे थोड़ा पहले पका लेना है। फिर हम यहाँ पे एक चम्मच Kashmiri Lal mirch powder ऐड किया है ताकि कलर जो है वो बहुत बढ़िया आए। आज का हमारा डिश lal chana है, इसीलिए हमने लाल मिर्च पाउडर, Kashmiri Lal mirch powder ऐड किया है ताकि कलर बहुत बढ़िया आए। ढाबा में या रेस्टोरेंट में इसी तरह के बना कर दिया जाता है, देखिएगा बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए अब हम तड़का लगाएँगे। पैन हम फिर से गैस के ऊपर रख दिया है, अब उसके ऊपर हम तड़का डालेंगे। देखिए तड़का डालने के बाद हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। देखिए ये एक बहुत ही स्वादिष्ट डिश है, आप एक बार घर पे ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, देखिएगा आपको बहुत अच्छा लगेगा। फिर हम ऊपर से ये जो खड़ा मसाला है जितना हो सके हम निकाल लेंगे ताकि खाने के वक्त मुंह में ना आ जाए। देखिए एक एक करके हम निकाल लेंगे। जो तेज़पत्ता है वो हम पहले निकाल लेंगे, आप निकल भी सकते हैं नहीं निकल भी सकते हैं। देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है और फिर आखिर में हम उसके ऊपर थोड़ा धनिया पत्ता ऐड करेंगे जो कि हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है, उसके ऊपर डाल दिया है और फिर ढक्कन लगाएंगे एक से दो मिनट के लिए। देखिए फिर ढक्कन हटाने के बाद देखिए कितना अच्छा हुआ है, इसका जो टेक्सचर है कितना अच्छा हुआ है। थोड़ा हम इसमें ग्रेवी रखेंगे ताकि पराठा, नान या लूची के साथ, रोटी के साथ खा सके, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए हमारा जो lal chana है वो बिल्कुल भी तैयार हो गया है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। देखिए हम इसे निकाल लेंगे।
कितना अच्छा लग रहा है ढाबा में या रेस्टोरेंट में। इसी तरह से आपको अगर सर्व करता है तो ये बहुत अच्छा लगता है। आप एक बार इसे घर पर ज़रूर बनाइए, देखिएगा आपको ये डिश बहुत अच्छा लगेगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और मैं आशा करती हूँ आप सब इसी तरह से मेरे साथ रहिए, मेरे पास रहिए।